Hello everyone, this is Nancy Nutan, welcome to my channel NIVI. दोस्तों, हम अपनी लाइफ में इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं कि हमारी अपनी छोटी छोटी प्रॉब्लम्स या हेल्थ इश्यूज के लिए हमें, हमारे पास टाइम नहीं होता। हम उन्हें इग्नोर कर देते हैं स्टार्टिंग में, और जब वो प्रॉब्लम बड़ी हो जाती है या कंडीशन सीरियस हो जाती है तब हम डॉक्टर के पास जाते हैं ट्रीटमेंट के लिए। दोस्तों, मैंने अपने सेल इंजरी वाले वीडियो में बताया था कि कोई भी बीमारी अचानक से नहीं होती। हमारी बॉडी में किसी भी लेवल पर जब कोई प्रॉब्लम शुरू होने वाली हो या फिर किसी भी ऑर्गन की एक्टिविटी सही ढंग से ना हो रही हो तो हमारी बॉडी हमें वार्न करती है, साइन देती है, पर हम उसको इग्नोर कर देते हैं, उसको इतना सीरियसली नहीं लेते, चाहे वो बिजी शेड्यूल की वजह से हो, चाहे वो किसी भी रीजन की वजह से हो। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ऐसे ही हमारी बॉडी के एक साइन की या इंडिकेशन की बात करेंगे जो हम सभी कभी ना कभी फेस करते ही हैं, पर हम उसको इतना सीरियसली नहीं लेते, बिना ये सोचे कि ये छोटी सी दिखने वाली जो बीमारी है या साइन है वो कितना ज्यादा विकराल रूप ले सकती है। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ स्वेलिंग की, जिसे ओडेमा भी कहते हैं। ये स्वेलिंग क्यों होती है और इसके क्या-क्या रीजन होते हैं और इसको कहते क्या है, स्वेलिंग होती क्या है और इसका हमारी बॉडी पर, हमारे ऑर्गन्स पर, उनकी एक्टिविटी पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस वीडियो में हम इन सब बातों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे ये स्वेलिंग या ओडेमा क्या होती है। हमारी बॉडी सेल से मिलकर बनी है। दो सेल्स के बीच में जो स्पेस होता है उसे interstitial space कहते हैं। इस interstitial space में फ्री फ्लूइड्स का एक्सेसिव अकुमुलेशन मींस अधिक मात्रा में जमा हो जाना ही ओडेमा या स्वेलिंग कहलाता है। ओडेमा या स्वेलिंग होने के बहुत सारे रीजंस होते हैं। उनमें से एक बड़ा फैक्टर या रीजन है ब्लड वेसल्स में oncotic pressure का कम हो जाना। तो सबसे पहले जानते हैं ये oncotic pressure होता क्या है। दोस्तों, हमारी बॉडी में ब्लड की सप्लाई ब्लड वेसल्स के थ्रू होती है। इन ब्लड वेसल्स में ब्लड के साथ साथ प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स आदि भी होते हैं। ब्लड वेसल्स में फ्लूइड को मेंटेन रखने के लिए प्रोटीन्स के द्वारा एक प्रेशर लगाया जाता है सफिशिएंट अमाउंट में, जिससे ब्लड वेसल्स के कंटेंट्स बाहर ना निकल जाएं। प्रोटीन्स के द्वारा लगाया गया वो प्रेशर ही oncotic pressure कहलाता है और यही oncotic pressure ब्लड वेसल्स में फ्लूइड के फ्लो को मेंटेन रखता है। जब किसी कारणवश प्रोटीन लॉस हो जाता है यानी प्रोटीन की मात्रा कम हो जाती है तो ये oncotic pressure भी कम हो जाता है और फ्लूइड का मूवमेंट ब्लड वेसल्स के बाहर की ओर हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप इस फ्री फ्लूइड का अकुमुलेशन यानी इकट्ठा हो जाना स्टार्ट हो जाता है और Oedema यानी स्वेलिंग हो जाती है। दोस्तों, आपने देखा होगा अक्सर बारिश के मौसम में इंसेक्ट्स या कोई कीड़े मकोड़े जहरीले हो जाते हैं और इनके काटने पर स्वेलिंग हो जाती है। तो वो क्यों होती है, आइए जानते हैं। सेल को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करने और सेल का वेस्ट मटेरियल बाहर ले जाने का काम capillaries करती हैं। जब किसी ड्रग, केमिकल, वेनम, सांप के काटने पर या किसी इंसेक्ट के काटने पर बॉडी में कुछ एलर्जिक रिएक्शन हो जाने पर जो केमिकल्स रिलीज होते हैं, जैसे हिस्टामिन, ये इरिटेंट का काम करते हैं। इनकी वजह से capillaries की वॉल डैमेज हो जाती है, जिससे capillaries के कंटेंट बाहर आ जाते हैं और oncotic pressure कम हो जाता है, जिससे Oedema कॉज होता है, यानी स्वेलिंग हो जाती है। अब बात करते हैं लिवर में स्वेलिंग की। इसमें सबसे पहला रीजन है किसी भी लिवर डिजीज की वजह से यदि हाइपोप्रोटीमिया मीन्स प्रोटीन की सिंथेसिस मतलब प्रोटीन बनना और उसका एब्जॉर्प्शन भी कम हो जाए तो oncotic pressure रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि प्रोटीन ही रिस्पॉन्सिबल होता है ब्लड वेसल्स में फ्लूइड के मूवमेंट के लिए, और oncotic pressure कम होने के कारण लिवर में स्वेलिंग स्टार्ट हो जाएगी। लिवर में स्वेलिंग का एक और रीजन है हेपेटिक पोर्टल वेन में ब्लड प्रेशर बढ़ जाने की वजह से capillaries की वॉल डैमेज हो जाना। सबसे पहले जानते हैं ये हेपेटिक पोर्टल वेन क्या होती है। जो vein GI tract means gastro intestinal tract से लिवर में ब्लड सप्लाई करती है। Gastro intestinal tract means from mouth to stomach, small and large intestine, pancreas etcetera means complete digestive system. तो माउथ से लेकर complete digestive system GI tract कहलाता है। जो वेन इस जीआई ट्रैक से लिवर में ब्लड सप्लाई करती है उसे हेपेटिक पोर्टल वेन कहते हैं। जब इस हेपेटिक पोर्टल वेन में ब्लड प्रेशर बढ़ जाने की वजह से capillaries की वॉल डैमेज हो जाती हैं तो capillaries के कंटेंट बाहर आ जाते हैं और oncotic pressure कम हो जाता है, जिसकी वजह से Oedema या स्वेलिंग हो जाती है। दोस्तों, फैटी लिवर होना और लिवर Oedema मीन्स लिवर में स्वेलिंग होना दोनों अलग अलग हैं। अगर लिवर में स्वेलिंग की वजह से उसकी एक्टिविटी अफेक्ट होगी तो कई बीमारियों को जन्म देगी। अब बात करते हैं किडनी की। किडनी में स्वेलिंग या Oedema होने के लिए दो कंडीशंस रिस्पॉन्सिबल होती हैं। पहला, नेफ्रोटिक सिंड्रोम। किडनी की स्मॉल टिनी ब्लड vessels को नेफ्रॉन्स कहते हैं। ये किडनी की यूनिट यानी इकाई कहलाती है। नेफ्रोटिक सिंड्रोम किडनी के अंदर स्मॉल ब्लड vessels damage हो जाने की वजह से होता है। इन ब्लड vessels का काम होता है वेस्ट मटेरियल को फिल्टर करना। इनके डैमेज होने की वजह से प्रोटीन लॉस हो जाता है और जिसकी वजह से हमारी बॉडी में प्रोटीन की कमी हो जाती है। किडनी के अंदर जो ब्लड vessels होती हैं वो इसेंशियल आइटम्स जैसे विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स आदि को बचाकर वेस्ट मटेरियल को पानी के साथ एक्सक्रीट कर देती हैं, मीन्स बाहर निकाल देती हैं। इन ब्लड vessels के डैमेज होने की वजह से जो प्रोटीन लॉस होगा वो Oedema काज करता है, यानी स्वेलिंग स्टार्ट हो जाएगी। इनके प्रमुख सिम्टम्स हैं आंखों के नीचे स्वेलिंग होना, पैरों में एड़ी में स्वेलिंग होना, फोमी यूरिन होना मीन्स यूरिन के साथ झाग आना, क्योंकि वाटर के साथ प्रोटीन्स भी बाहर निकल जाते हैं, जिसलिए प्रोटीन्स के कारण झाग निकलते हैं। वेट गेन होना, थकान होना, भूख ना लगना। दोस्तों, इसका सेकेंड कंडीशन होती है किडनी की ओडेमा की, नेफ्रेटिक सिंड्रोम। किडनी की ब्लड वेसल्स में इन्फ्लामेशन यानी सूजन होने की वजह से ब्लड वेसल्स के पोर्स फैल जाते हैं, जिसकी वजह से आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स और प्रोटीन्स दोनों यूरिन के साथ बाहर आ जाते हैं। ब्लड का यूरिन के साथ बाहर आना हेमेट्यूरिया कहलाता है और प्रोटीन का यूरिन के साथ बाहर आना प्रोटीन यूरिया कहलाता है। इसके अलावा यूरिन का आना भी कम हो जाता है और इस कंडीशन को ओलिगूरिया कहते हैं। यूरिनेशन के टाइम पर जलन भी होती है। इसके सिम्टम्स हैं ब्लड प्रेशर बढ़ना, फेस पे स्वेलिंग होना, आईज के नीचे स्वेलिंग होना, एब्डोमन यानी पेट के निचले हिस्से में स्वेलिंग होना, वेट गेन होना, थकान होना, भूख ना लगना। दोस्तों, अगर ये सिम्टम्स दोनों कंडीशन के means nephrotic and nephritic syndrome के अगर आपको दिखाई दें तो इसका मतलब है किडनी की एक्टिविटी प्रभावित हो रही है और रेनल Oedema यानी किडनी में स्वेलिंग हो रही है। इसको इग्नोर ना करके आप अपने डॉक्टर से कंसर्न जरूर करें, क्योंकि अगर टाइम पर इसका ट्रीटमेंट नहीं करवाया गया तो आगे चलकर बहुत सारे डिजीजेस या कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो सकते हैं, जैसे anaemia, heart disease, high blood pressure, यहाँ तक कि किडनी फेलियर भी हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कार्डियक Oedema की। जी हाँ दोस्तों, कार्डियक मीन्स हार्ट में भी Oedema यानी स्वेलिंग होती है। इसके भी कई सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे पहला है हार्ट की मसल्स की वीकनिंग के कारण। ऑर्गन्स को ब्लड सप्लाई करने के लिए हार्ट कंटिन्यूअसली पंप आउट करता है, मीन्स हार्ट की muscles continuously contraction and relaxation करती हैं। अगर किसी वजह से हार्ट की मसल्स कमजोर हो जाएं तो उनकी एक्टिविटी में कमी आ जाती है, मीन्स कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन में कमी आ जाती है, जिसकी वजह से हाइपोवॉल्यूमिया डेवलप हो जाता है, मीन्स ब्लड की वॉल्यूम में कमी आ जाती है, जिससे ADH means anti diuretic hormone activate हो जाता है। इस एडीएच का काम होता है बॉडी में वाटर का अमाउंट बैलेंस करना। इस एडीएच के एक्टिवेट होने से Sodium और वाटर का रिटेंशन यानी जमा होना बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड डायल्यूट हो जाएगा, मीन्स पतला हो जाएगा और oncotic pressure डिक्रीज हो जाएगा, जो Oedema या स्वेलिंग कॉज करेगा। सेकेंड फैक्टर है कार्डियक Oedema का capillary hydrostatic pressure का बढ़ जाना। सबसे पहले जानते हैं ये capillary hydrostatic pressure क्या होता है। Capillary की वॉल्स के द्वारा interstitial space यानी दो सेल्स के बीच में जो स्पेस होता है, जो फोर्स लगाया जाता है, उसे capillary hydrostatic pressure कहते हैं। ये प्रेशर oncotic pressure के अगेंस्ट में काम करता है। ये capillary hydrostatic pressure responsible होता है सेल से वेस्ट मटेरियल को बाहर ले जाने के लिए और सेल में रिक्वायर्ड इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कराने के लिए।
सेल को अपनी प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए जितने भी न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है, वो ब्लड capillaries के थ्रू सेल को प्रोवाइड होती हैं। इन इजी वर्ड्स, न्यूट्रिएंट्स का और वेस्ट मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन सेल से ब्लड वेसल्स में capillaries के थ्रू होता है। जब ये capillary hydrostatic pressure oncotic pressure से ज्यादा हो जाए तो ये interstitial space में फ्लूइड का अकोमुलेशन यानी फ्लूइड का जमा होना बढ़ा देता है और Oedema की कंडीशन डेवलप हो जाती है। आपने देखा होगा देर तक खड़े रहने पर या देर तक पैर लटकाकर बैठने पर पैरों में स्वेलिंग आ जाती है क्योंकि वेन्स के ऊपर प्रेशर बढ़ जाता है। कार्डियक Oedema के सिम्टम्स हैं सीधे लेटने पर सांस लेने में तकलीफ होना, थकान होना, पैरों में स्वेलिंग होना, तेजी से वजन बढ़ना। आप अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करके इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, जैसे avoid alcohol, avoid smoking, healthy diet लेना, रेगुलर एक्सरसाइज करना, वेट कंट्रोल रखना, स्ट्रेस मैनेज करना, सात से आठ घंटे सोना, रूटीन हेल्थ चेकअप करवाना और डॉक्टर से कंसर्न करते रहना।
दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज पांच लोगों तक इसको जरूर शेयर करें। अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप पुराने हैं तो अपनी नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें। दोस्तों, मेरा हौसला बढ़ाने के लिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक बटन जरूर दबाइए और अपने आप कमेंट्स या सजेशन या कोई डाउट है वो भी आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें।